आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही आसान सी स्नेक्स बंगोणी बंगोडी बनाने के लिए हमें चाहिए मुण की धुलियूई दाल और मुण की छिलके वाली दाल औरत की दुलिवी दाल, औरत की छिलके वाली दाल, और ये है मूट, मूट आपके option है आप डाल सकते हो, ये बहुत फायदे वाली होती है, और ये चट्नी, चट्नी के लिए हमें चाहिए टमाटर, हराधनिया, अद्रग, लैसन, हरी मिर्ची, और मंगोडी में डालने के लिए ये लैसन, अद्रग, और हरी मिर्ची की पेस्ट है, नमक, लाल मिर्च, और प्याच, अब हम मंगोडी की चट्नी बना लें, अब हमारी चट्नी बन के तयार होगी है, ये पाँचो दालों को हमने रात में सोब करने के लिए रख दिया था, अब इसको हम पीसे में, अब हमारी दाल पीस गई है, अब इसमें हम मिलाएंगे प्याज, लैसन, अद्रग की पेस्ट, एक चपमच, थोड़ी लाल मिर्च, नमक, नमक मिर्च आप अपने साथ के अनुषार डाल सकते हैं, अब इसको मिक्स करके, हम इसको फ्राई करेंगे, अब हम कड़ाई में तेल डाल दिया है, बस तेल गरम हो, मंगोडी तलेंगे, अब इसमें हमने सब मसाले डाल के मिक्स कर लिया है, अब इसको फ्राइल करेंगे, छोटी-छोटी मंगोडी डालेंगे इसमें, बारिश का मौसम है ना, बारिश की मौसम में बहुत अच्छी लगती है चाय के साथ खाने में, आप भी अपनी गड़ में ट्राइ करो, इसको थोड़ी दे, सिम पे लग देते हैं, हमारी मंगोडी बनके तैयार हो गए है, दीखिए कितना अच्छा कदर आया है, चाय के साथ खाईए, बच्छों को बहुत अच्छी लगेगी खाने में, एक बार बच्छों को खिलाएंगे, बार बार बूलेंगे, बनाओ, अब हमारी टेस्टी और चर्पटी मंगोडी तैयार है,